त्योहारों की शुरुआत हो चुकी है, दशहरा, दिवाली, करवा चौथ और हमारे यहाँ बनती है इन सभी त्योहारों पर कढ़ी। और आज जो मैं कढ़ी की रेसिपी आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ, ये मेरी दादी की रेसिपी है। इसकी जो पकौड़ियाँ हैं वो बहुत ही ज़्यादा फूली फूली और एकदम सॉफ्ट बनती हैं, इसमें सोडा वगैरह कुछ भी नहीं जाता है। तो यहाँ पर हमें सबसे पहले ले लेना है बेसन। जितना भी आप कढ़ी बना रहे हैं उस हिसाब से पहले पकौड़ियों के लिए बेसन लेना है। यहाँ पर आधा चम्मच मैंने नमक, आधा चम्मच हल्दी और साथ में हींग और अजवाइन डाली है। इस तरह से अजवाइन और हींग डालने से जो पकौड़ी का बैटर होता है वो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी हो जाता है। एक तरीके से बेसन है वो गैस बनाता है और हींग और जो अजवाइन होती है वो हाजमे के लिए बहुत अच्छी होती है। यहाँ पर मैं जिस तरह से दादी फेंटा करती थी बिल्कुल पारंपरिक तरीके से फेंटूंगी और आपको दिखाऊंगी बेसन हमें कब तक फेंटना है। यहाँ पर मैंने पानी ले लिया है कटोरी में और अब ये देखिए, पहले मैंने जब बेसन डाला था तो वो नीचे बैठ गया है और दोबारा जब मैंने डाला है फेंटते हुए तो वो ऊपर आ गया है। तो हमारा ये पकौड़ियों वाला बेसन एकदम परफेक्ट हो गया है। तो यहाँ पर कढ़ी बनेगी तो चावल तो ज़रूर बनेंगे और आज मैं आपको बिल्कुल खिले खिले चावल भी बनाना दिखाऊंगी। तो यहाँ पर मैंने चावल को धुल के भिगो के रख दिया है। जब भी आप चावल बनाएं तो पाँच से दस मिनट के लिए उसको भिगो कर रख दें, इससे चावल बहुत अच्छा खिलता है। अब यहाँ पर मैंने जो ग्रेवी होती है कढ़ी की उसके लिए बेसन लिया है। तो मैंने यहाँ पर आधा जो छाछ का पैकेट आता है, जो पारंपरिक कढ़ी है गांव में दादी नानी बनाती थी वो छाछ के साथ ही बनाती थी। तो आज मैं बिल्कुल वही कढ़ी की रेसिपी आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। मैंने छाछ को और बेसन को मिक्सी के जार में डालकर फेंट दिया है। इससे जो कढ़ी बनती है ना वो एकदम चिकनी बनती है। वैसे तो दादी वगैरह मथानी से मथ कर और फिर छन्नी से छान कर उस बेसन और मट्ठे को तैयार करती थी। अब यहाँ पर मैंने ना पकौड़ी बनाने के लिए तेल ले लिया है सरसों का। तेल हमें फ्लैट कढ़ाई में लेना है और थोड़ा कम लेना है, जैसे कि वो ऊपर ना आए। जब हम बेसन की पकौड़ी को डालें तो वो पूरी ना डूबे, आधी डूबे। इससे क्या होता है, एक तो बेसन बहुत अच्छे से फिटा हुआ है, दूसरी चीज़ जब ये आधी डूबेगी ना तो ये एकदम से नीचे से गैस के साथ उठती है पकौड़ी और ये ऊपर जालीदार एकदम डबल मतलब दोहरी पकौड़ी हो जाती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। आप इसको इसी तरह से चाय के साथ खाइए ना, बहुत अच्छी लगती है। तो मैं आपको यहाँ एक तोड़कर दिखा देती हूँ, अंदर कितनी ज़्यादा एकदम ये समझ लीजिए जैसे जाली पड़ गई हो पकौड़ी में, उस तरह की हमारी ये पकौड़ी बनकर तैयार हुई है। और इस पकौड़ी को जब आप कढ़ी के साथ खाते हैं ना तो यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत मज़ा आता है कढ़ी चावल खाने में। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई का तेल कम कर दिया है, पकौड़ियाँ मेरी रेडी हो गई हैं। मैंने कढ़ाई के तेल में फिर से थोड़ी सी हींग डाली है और साथ में मैंने यहाँ अजवाइन और जीरा डाला हुआ है।
अब यहाँ पर हल्दी को आप तेल में ही डाल दीजिएगा। इससे क्या होता है, कढ़ी में कलर बहुत अच्छा आता है और एक जो हल्दी का कच्चापन होता है उसकी स्मेल नहीं आती है। फिर हमने जो छाछ रखी थी ना बेसन के साथ मिक्स करके मिक्सी के जार में, उसे हमें डाल देना है और इस समय पर आँच को बिल्कुल बंद कर देना है। अगर आप आँच को खोल कर रखेंगे तो बेसन तली में बैठ जाएगा। मैंने यहाँ पर डेढ़ लीटर के लगभग छाछ लिया हुआ है, यानी कि मट्ठा। और आज की जो कढ़ी है, मेरे यहाँ बहुत पतली कढ़ी बनती है, लेकिन कढ़ी को पकाने का जो तरीका होता है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो कढ़ी को मैंने साइड में रख दिया है, अभी नमक नहीं डाला है और कढ़ी जब तक पक रही है, यहाँ मैंने कुकर में डाल दिया है रिफाइंड ऑयल और साथ में जीरा। उसके बाद हम डाल देंगे चावल को। चावल का पानी हमें निकाल देना है और फिर चावल को यहाँ पर हमें डाल देना है। थोड़ा सा इसको हल्का सा इस तरह से चला लीजिए। जब भी आप चावल बनाएं, अगर मेरे इस तरीके से बनाएंगे ना, तो यकीन मानिए एक एक दाना खिला बनता है और कभी भी चावल चिपकेगा नहीं। पानी एक अंगुल ऊपर डालना है, आधा नींबू डाल दीजिए, नींबू का रस उसमें, एक चम्मच देसी घी डाल दीजिए यहाँ पर, और साथ में मैं डाल रही हूँ यहाँ पर थोड़ा सा बिल्कुल दूध। तो मैंने दूध जो डाला था वो ठंडा नॉर्मल दूध लिया है। और कुकर का ढक्कन लगाकर आप सिर्फ एक सीटी आ जाने दीजिए। एक सीटी आ जाएगी और उतने में चावल एकदम खिला खिला बनेगा। आप उसको हटाकर रख दीजिए। और कढ़ी में जब ना उबाल आने लगे, यानी कि जब बबल्स आने लगे ना, तब आपको नमक ऐड करना है। इससे कढ़ी कभी भी, मतलब आप समझिए, बहुत ही टेस्टी और अमेजिंग लगता है टेस्ट इसका। और जब तक हमारी कढ़ी चावल बनी है तब तक मैंने यहाँ पर आटा भी लगा लिया है, क्योंकि ये लंच का टाइम हो रहा है। चावल में एक सीटी आ गई है। यहाँ पर मैं कढ़ी का तड़का तैयार कर रही हूँ। तो मैंने दूसरे पैन में थोड़ा सा सरसों का तेल लिया, उसमें मैंने हींग डाली है। कढ़ी में आप हींग की क्वांटिटी को बराबर रखिएगा, थोड़ी-थोड़ी करके हींग डालते रहिए तड़के में, कढ़ी को छौंकने में, पकौड़ियों में। अब यहाँ जीरा डालने के बाद हम डाल देंगे अदरक, हरी मिर्ची और प्याज, साथ में दो सूखी लाल मिर्ची। अगर आपके पास करी पत्ता है तो आप वो डाल सकते हैं। और ये तड़का मैं लगा रही हूँ, जो पारंपरिक कढ़ी हमारे यहाँ उत्तर प्रदेश में बनती है उसमें तड़का नहीं लगाते हैं, उसमें सिर्फ इसी तरह से सिंपल कढ़ी बनाते हैं। कढ़ी में मैंने पकौड़ियाँ डाल दी हैं और पकौड़ी डालने के बाद आपको ज़्यादा देर नहीं पकाना है, पकौड़ियाँ बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाती हैं। यहाँ पर प्याज वगैरह अच्छे से भुन गया है। लास्ट में मैंने सूखी मिर्ची और एक हरी मिर्ची कट करके डाली है। थोड़ी सी यहाँ पर मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाली है, जिससे बढ़िया सा कलर आ जाएगा। अब ये देखिए, ये है ना वही दादी नानी वाली पारंपरिक कढ़ी, और बहुत पतली कढ़ी है, लेकिन मैंने लाइन ड्रॉ की चमचे में तो यहाँ वहाँ मिक्स नहीं हो रही है, यानी कि हमारी कढ़ी परफेक्ट पककर तैयार हो गई है। ये होता है कढ़ी को चेक करने का तरीका कि हमारी कढ़ी अच्छे से पकी है या नहीं पकी है। अब हम ऊपर से तड़का लगा देंगे। और ये देखिए, मेरी दादी की रेसिपी थी, इसमें मैंने थोड़ा सा अपना तड़का लगा दिया है। तो मेरी ये कढ़ी बनकर तैयार हो गई है, बहुत ही टेस्टी और लाजवाब। अब यहाँ पर चावल, चावल का ढक्कन खोल लेते हैं और यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, एक का चावल का दाना तली में लगेगा नहीं और एक एक दाना खिला खिला बनकर तैयार होगा। तो मेरे तरीके से अगर आप कढ़ी और चावल बनाएंगे तो सब आपके कढ़ी चावल के फ़ैन हो जाएंगे। एक बार बनाकर ज़रूर देखिएगा। संडे को संडे स्पेशल में कढ़ी चावल खा लीजिए, बहुत ही टेस्टी और यम्मी सी रेसिपी है। और अगर आपको मेरी ये टेस्टी सी दादी की रेसिपी पसंद आई हो कढ़ी की तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और रेसिपी को शेयर कर देना। साथ ही अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो, आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन आने का इंतज़ार कीजिएगा। मैं रोज़ शाम को छः बजे वीडियो डालती हूँ और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना।